अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि उत्तरी सीरिया से अमेरिकी फौजों के हटने के बाद अगर तुर्की अपनी हदें पार करता है तो वो उसकी अर्थव्यवस्था को तबाह कर देंगे। ट्रंप के इस बयान पर विपक्षी पार्टियां उन्हें घेरती नजर आईं। इसके साथ ही ट्रंप ने कई ट्वीट कर अमेरिकी सैनिकों को उत्तरी सीरिया से हटाने के अपने इस फैसले का बचाव करते दिखे।
अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि उत्तरी सीरिया में अमेरिकी फौज के हटने के बाद अगर तुर्की अपनी हदें पार करता है तो वो उसकी अर्थव्यवस्था को बर्बाद कर सकता है। आशंका जताई जा रही है कि अगर अमेरिकी सैनिक हटे तो तुर्की को सीमा के पास मौजूद कुर्द लड़ाकों के खिलाफ हमला बोलने का मौका मिल जाएगा। कुर्द लड़ाके सीरिया में इस्लामिक स्टेट के खिलाफ लड़ाई में अमेरिका के प्रमुख सहयोगी रहे हैं। उधर तुर्की के रक्षा विभाग ने कहा है कि उत्तरी सीरिया में हमले के लिए वो पूरी तरह तैयार है। ट्रंप ने कई ट्वीट करके अमेरिकी सैनिकों को उत्तरी सीरिया से हटने के अपने फैसले का बचाव किया है। ट्रंप के रिपब्लिकन सहयोगी भी उनके फैसले की तीखी आलोचना कर रहे हैं। डेमोक्रेटिक सदस्य नैन्सी पेलोसी और रिपब्लिकन मिच मैकोनल ने इसे खतरनाक और उतावला कदम बताया है। विदेश विभाग की प्रेस ब्रीफिंग में मौजूद रहे ब्लूमबर्ग न्यूज के संवाददाता निकोलस वेडम्स का कहना है कि विदेशी विभाग ट्रंप के फैसले पर लीपापोती कर रही है। निकोलस ने कहा कि विदेश मंत्रालय के दो अधिकारियों ने स्पष्टीकरण दिया है कि वास्तव में अमेरिका सिर्फ दो ठिकानों से अपने सैनिकों को वापस बुला रहा था। इनका यह कहना दिखाता है कि वे दरअसल अपने इन सैनिकों को किसी संभावित नुकसान से बचा रहे थे। अधिकारियों ने यह भी कहा है कि वे नहीं चाहते कि अमेरिकी सैनिक वहां मौजूद रहें और वे हमले के लिए मूक सहमति देते दिखें। यानी ये इसी तरह की स्थिति है जहां राष्ट्रपति कहते कुछ और हैं और फिर उसे समझा कुछ और जाता है और बाद में अधिकारी आगे आकर कुछ और ही कहानी सामने रख देते हैं। सीरिया में अमेरिका के 1000 सैनिक तैनात हैं और फिलहाल सीमा के करीब दो दर्जन सैनिकों को हटा दिया गया है। आलोचकों का कहना है कि अमेरिकी सैनिकों के हटने से कुर्द लड़ाकों पर तुर्की का हमला हो सकता है और इस्लामिक स्टेट का फिर से उभार देखने को मिल सकता है। कुर्द लड़ाकों को तुर्की चरमपंथी मानता है, लेकिन ट्रंप ने तुर्की को अपने फैसले का फायदा उठाने के प्रति चेतावनी दी है। पेंटागन और विदेश विभाग के वरिष्ठ अधिकारियों ने सैनिक न हटने की सलाह दी थी, फिर भी ट्रंप ने यह फैसला ले लिया। Bureau report, news Max.